दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस घंटे को दबाए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए थमदेल एंट टाइटल देखके तो आप समझे गए हो कि आज आप देखने वाले हो 5-Volt Ninja Pro ये smart watch का unboxing and honest review क्योंकि दोस्तो इस watch को मैं हफते बर से use कर रहा हूँ and अब मैं आपको इसकी सारी positives and negatives भी share करने वाला हूँ दोस्तो इस video में आपको ये भी समझ में आजएगा कि क्या आपको traditional watches लेने चाहिए जिन में कोई function नहीं होते जिन में सिर्फ dials होते हैं या फिर आपको smart watch opt करना चाहिए अगर आप 2,000 रुपीज तक spend कर सकते हो तो इसकी best buy link मैंने पेंट कमेंट में ही दे दी है तो आप इसे check out भी जरू कर लीजेगा let's start with the unboxing first and then आप इसका review देखोगे सो चलो इसका unboxing कर लें दोस्तों वैसे इस watch को मैं अफ्ते वर से यूज कर रहा है तो मैंने इससे तो हात में पेंट रखा है तो और क्या चीज़े यह आपको बता दूंगा स्लीप मॉनिटरिंग भी है इसके में फीचर दिये गए है एप को आपको डाउनलोड करना है तो आप इससे स्कैन करके डाउनलोड कर पाऊगे यह मिलता है लेने चाहोगे तो 2000 के अंदर और और बी कुछ एक्स्टा थोड़े सगर कैश पैक मिल गए तो आपको और ज्यादा फाइदा हो जाएगा चलो अब इस बॉक्स को ओपन करते हैं बॉक्स के अंदर से आपको स्मार्ट वाच मिलेगी और बॉक्स मैन्यूल फ्री जी फाइफ का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन फर वन मंच यह है बोल्ट अप को डाउनलोड करने का कार्ड यहां सब रजिस्टर कर सकते हो वारंटी को और गाना अप तो इसका भी आपको फ्री थ्री मंच का मुजिक सब्सक्रिप्शन मिलता है तो अब शुरू करते है इस वाच का रिव्यू और स्टाट करते है पॉसिटिव पॉइंटर के साथ दोस्तो पहले देख लें कि क्या आपको एक स्मार्ट वाच खरीदनी चाहिए अगर आपका 2000 का बजेट हो या फिर आपको ट्रेडिशनल वाच खरीदनी चाहिए दोस्तो आपको यहाँ पे काफी सारे advanced functions देखने मिलते हैं नेक्स अगर बात करें तो इस watch में आपको full metal body मिल जाती है which is again a really good thing in this price range इसको यह durability factor अच्छा मिल जाता है belt की बात करें silicon belt है और यहाँ पे holes काफी दिये गए है तो अगर पतली wrist भी हो तो भी आप यह easily पहन पाओगे इस watch में आपको color options भी काफी सार available है which is again good watch को जब आप charging पे रखोगे तो यहाँ पे इसका charging connector भी बहतरीन दिया हुआ है magnetic connector है कोई problem नहीं है बस direct connect हो जाता है यह दो से डाइ घंटे में इसकी बैटरी चार्ज होती है full 0-200 फाइवड निजा प्रो में आपको spo2 monitoring भी देखने मिलता है तो यह जो चीज़े यह normally under 2000 रूपीज के watches में नहीं देखने मिलती so this is something which is a new feature जो हमें यहाँ पे देखने मिल जाता है तो इससे आप अपने oxygen levels जो है अपने body के वह आप easily check out कर सकते हो dynamic heart rate को भी आप check out कर सकते हो so इससे आप dynamically heart rate को monitor कर सकते हो so इस watch में आपको दोनों ही options मिलते हैं कि क्या आपको heart rate की continuous monitoring चाहिए तो उससे आप app से on कर सकते हो जल्दू इससे उसकी battery और जादा जल्दी खतम हो सकती है and यह आप में भी बताया जाता है यह अगर आप चाहो तो आप खुद भी आप इससे अपने schedule के इसाब से आप अपनी heart rate को check out करते रह सकते हो so you have both the options to do it automatically and do it manually also so blood pressure levels को भी आप हमेशा इस watch के तुरू check out कर सकते हो so जो यह अगे निक अच्छी बात हो जाती है तो दोस्तों यहां पर आपको spo2, heart rate monitoring, blood pressure monitoring यह तीनों चीज़े आपको एक ही watch में मिल रही है इसमें आपको multiple sports modes मिल जाते है so जिसका आप यूज कर सकते हो तो यहां पर आपको smart notifications मिलते हैं तो जब भी आपको message आते है तो वो आपको notify कर देगा दोस्तों यहां पर अलग-अलग apps के तुरू जो भी notifications आएंगे उसको आप कर सकते हो set the fit app के तुरू तो जो दाफिट एप है यह solidly इसके साथ synchronize हो जाता है यह बहुत ही मस्त है दोस्तों यहां पर मैंने एक चीज़ और एक notice किये कि आप जो है रोज अपना जो data है watch का इस app के साथ easily synchronize कर सकते हो बस अब अपने smartphone में एक बार Bluetooth on कर दीजिए that's it तो this is really good मैं पूरे दिन इसे Bluetooth से connected नहीं रखता फिर भी कोई दिक्कत आती नहीं है यह watch IP67 water resistant है and मैंने इसे पिछले एक अफ़ते में जितना यूज किया है तो मैंने देख लिया कि लेकिनो normally like hand wash कर रहे हो तो जब भी मैं भार से में घर पर आता हो कर सकते हो यह watch के जो यह जो box दिया है नहीं यहां पर बारकोट से भी आप डाउलोड कर सकता तो गूगल प्ले स्टोर से भी मिल जाएगा और मैंने इसके डाउनलोड link description में भी दे दिया है तो यहां पर point यह है कि यह जो app है यह काफी बढ़िया है synchronization with the watch is awesome आपको बिल्कुल भी यह पर lag fail नहीं होता और इस watch में आपको watch faces काफी काफी मिल जाता है and it looks really good बिल्कुल भी pixel light नहीं दिखता है यह watch पे तो यह सारी चीज़े इसको काफी बढ़िया positive pointers लाके देते हैं अब बात करें इस watch के negative points की दोस्तों अल्दू यह जो negative points है यह deal breaker तो नहीं है बट still आपको यह जानने जरूरी है दोस्तों इस watch में आपको IP67 water resistant मिलता है बट इसी के बदल अगर आपको IP68 की waterproof rating मिलती तो यह जादा better होता तो वहाँ पे दोस्तों इसी के सामने काफी और इसी watches available है जहाँ पे आपको IP68 मिल जाता है यहाँ पे company claim करती है कि यहाँ पे आपको battery 15 days का standby power मिलता है अब दोस्तों मुझे यह claim कितना सही है यह समझ में कभी नहीं आता क्योंकि अगर मैं इसे real life में use कर रहा है जैसे मैंने अभी इसे पहिन के रखा है तो एसी situations में यह watch 5 दिन की मुझे battery life दे रही है so this is the truth 15 दिन वाले फंडा पे मच जाए यह हर एक company बोल दिये के you know इतना standby उतना standby मिलेगा but frankly इस watch के साथ आपको जो मैंने बताया यह 5 दिन तो मिलने ही वाला है so now here's my final review for this watch दोस्तों मैं इस watch को personally खरीद के use कर रहा हूं and यह कोई sponsor review नहीं है so that is why I can really give you an honest review and I can tell you कि दोस्तों यहां पर मैंसे 4.5 out of 5 stars easily rate करूंगा and यह इसी लिए क्योंकि मुझे इस watch में ना सिर्फ hardware अच्छा मिलता है बट इसका software भी काफी अच्छा मिलता है जिसकी वैसे इसे हर generation के लोग use कर सकते है इसे senior citizens भी use कर सकते है यहां पे आपको benefits काफी जादा मिलते है and यहां पे positives definitely जादा है in fact अगर आप पहली बार एक smart watch खरीद रहे हो then you should definitely check out this one एक बार आपको यह कम budget वाली जादा features वाली smart watch समझ में आ जाए फिर आप और advanced features वाली smart watch के तरफ खर्चा कर सकते हो ठीक है तो दोस्तों अगर आपको इस smart watch को check out करना है best by links को मैंने दे दिया है पिंट कमेंट में definitely check out कीजिए वीडियो गर अच्छी लगी हो तो प्लीज आप मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बताना इंफेक्ट आप कमेंट्स में सिंपल सा थैंक्स भी लिखोगे तो यह मुझे मोटिवेट करता है